Hello everyone, welcome to SP classes. माफ़ कीजिएगा, आज कुछ व्यक्तिगत विषय व्यस्तताओं के कारण वीडियो थोड़ा लेट हो गया, लेकिन आ, मैं अपना हिंदी का जो पार्ट टू वीडियो है, मतलब संधि जिसमें चल रही थी, उसका दूसरा भाग लेके आ गया हूँ। अभी अभी तक अगर आपने इस वीडियो का यानी इस सीरीज़ का पहला वीडियो नहीं दे, देखा है तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जहाँ से आप इसका पहला पार्ट देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं दूसरे पार्ट की। दूसरे पार्ट में हम जैसे हमने देखा था कि पहले में हमने दीर्घ स्वर संधि पूरी खत्म कर दी थी और इस वीडियो में हम गुण स्वर संधि के बारे में बात करने वाले हैं। तो गुण स्वर संधि जो है वो यदि आ तथा बड़ा आ के बाद ई या बड़ा ई और उ या बड़ा उ और रा र आए तो दोनों मिलकर क्रमशः छोटा ए, बड़ा ओ और अर हो जाते हैं। मतलब ये जो है गुण स्वर संधि का नियम होता है। तो गुण स्वर संधि को वैसे तो आप परिभाषा याद भी नहीं रख पाएंगे और ना ही परिभाषा से आपको संधि याद रहती है। तो यहाँ पे मैंने इसको ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है वो जो रूल्स होते हैं गुण स्वर संधि को पहचानने को, उसको आप ब्रैकेट के माध्यम से पहचान सकते हैं और उसका एक एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको सामने दे रखा है। जैसे आ प्लस ई मिलके छोटा आ प्लस छोटी ई मिलके ए बनाते हैं। तो ये कैसे बनाते हैं, इसका एग्जाम्पल एक सिंपल से एग्जाम्पल है कि देव प्लस इंद्र बनाकर देवेंद्र बनाते हैं। तो देव में आ है, वा में आ है और ई में ई है, तो मतलब ये जो है देवेंद्र बना दिया। उसी प्रकार छोटा आ और बड़ी ई मिलके भी ए बनाते हैं। उसी प्रकार बड़ा आ और छोटी ई मिलके भी ए बनाते हैं और छो, छोटा आ और छोटा ऊ मिलके ओ बनाते हैं। उसका एग्जाम्पल है चंद्र प्लस उदय धन इक्वल टू चंद्रोदय। मतलब आपको ये याद रखना है कि ये गुण होता है कि आ और आ का आ और ई का गुण होता है कि वो ए हो जाते हैं, आ और ऊ का गुण होता है कि वो ओ हो जाते हैं, आ और बड़ा ऊ का भी गुण होता है कि वो ओ हो जाते हैं। उसी प्रकार बड़ा आ और छोटा ऊ इसका गुण हो जाता है कि वो ओ हो जाते हैं। तो ये ज़्यादातर सिंपल है और सब लगभग लगभग एक सा है। ये जो आप ब्रैकेट में देख रहे हैं ये रूल्स जो हैं लगभग लगभग सेम है, तो इसमें ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत आने वाली है। बस आप ये एग्जाम्पल हैं, इनको थोड़ा सा याद रखिएगा कि कौन सी संधि के अंतर्गत ये आते हैं। आपसे ये संधि के प्रकार के साथ साथ ये भी पूछा जा सकता है कि ये दीर्घ स्वर संधि है या गुण स्वर संधि है, तो आपको ये पहचानना होता है। बाकी एग्जाम में विशेष तरह से क्वेश्चन और नहीं बनते हैं। तो चलिए एक बार इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो महातन इंद्र बराबर महेंद्र होता है, उसी प्रकार गजाधन इंद्र बराबर गजेंद्र हो जाता है। उसी प्रकार चंद्र प्लस उदय बराबर चंद्रोदय हो जाता है। समुद्र प्लस उर्मी बराबर समुद्र समुद्रोर्मी होता है, मतलब समुद्र की लहरें। उसी प्रकार से गंगा प्लस उर्मी मतलब गंगोर्मी, मतलब गंगा की लहरें। उसी प्रकार से महा प्लस उत्सव महोत्सव हो गया। ये सब गुण स्वर संधि के उदाहरण हम देख रहे हैं। उसके साथ अपना है सहा प्लस उदय तो सहोदय हो जाता है। देव प्लस ऋषि बराबर देवर्षि हो जाता है। उसी प्रकार महा प्लस ऋषि महर्षि हो जाता है। महर्षि कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसे याद रखिएगा, ये गुण स्वर संधि के अंतर्गत आता है। तो चलिए बात करते हैं अगली संधि। अगली संधि है हमारी वृद्धि स्वर संधि। ये स्वर संधि का तीसरा प्रकार है वृद्धि स्वर संधि। तो इसमें क्या होता है इसको देखते हैं अपन। तो इसकी परिभाषा जो लिखी है, यदि आ बड़ा आ के बाद ए आई आए तो आई हो जाता है, और तथा आ तथा बड़ा आ के बाद ओ औ आए तो बड़ा औ हो जाता है। वृद्धि स्वर संधि जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि जो भी छोटे स्वर मिलके बनते हैं उसके एक आगे का स्वर, मतलब आगे का जो बड़ा वाला स्वर है वही उसका परिणाम स्वरूप रिजल्ट बनता है। तो इसको अपन एग्जाम्पल से जैसे देखिए, ये जो ब्रैकेट में मैंने रूल्स लिखा हुआ है कि आ या बड़ा आ प्लस छोटा ए और आई, ए और आई ऐसे पढ़ते हैं अपन, एक ही मात्रा अगर लगी होती है तो आई पढ़ते हैं और ए पढ़ते हैं, तो ए और आई मिल के बड़ा ए बनाते हैं। उसी प्रकार से छोटा आ प्लस या बड़ा आ मिलके और उसमें ओ या औ जोड़ दिया जाए तो औ ही बनता है। तो चलिए इसको एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं। तो सबसे पहले अपन देखेंगे आ प्लस ए, ये आई कैप से बन जाता है। तो एक प्लस एक अगर अपन करते हैं तो ये एकक एकक बन जाता है। उसी प्रकार से मत प्लस एक के करते हैं तो मतैक्य हो जाता है। तो मत में ता में जो है आ है और आई पहले से है तो ये मतैक्य हो गया। उसी प्रकार से नौ प्लस ऐश्वर्य ये नवेश्वर हो जाता है। उसी प्रकार से आ बड़ा आ प्लस ए होता है तो ये आई बन जाता है। जैसे सदा प्लस ए हो तो सदैव बन जाता है। उसी प्रकार से बड़ा आ प्लस आई हो तो आई बन जाता है। जैसे महा प्लस ऐश्वर्य तो महेश्वर बन जाता है। ये जो एग्जाम्पल मैंने लिए हैं ये बहुत ही सिलेक्टेड एग्जाम्पल हैं और ये एग्जाम्पल फ्रिक्वेंटली पूछे गए एग्जाम्पल हैं। तो प्लीज़ अगर आपको कॉन्सेप्ट याद रहे या ना रहे, एग्जाम्पल पर ज़रूर नज़र डाल लीजिएगा। ये एग्जाम्पल आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसी तरह अपन देखते हैं छोटा और ओ मिलके औ बनाते हैं तो परम प्लस ओजस्वी परमोजस्वी हो जाता है। उसी प्रकार से आ प्लस औ मिलके बनाता है तो हो जाता है परम प्लस औषध तो परमौषध हो जाता है। और बड़ा प्लस ओ मिलके औ बनाता है तो उसे हो जाता है, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा महा प्लस ओजस्वी महोजस्वी। साहब अगर जैसे स्क्रीन पर देख पा रहे हो तो इसमें समझने वाली वैसी कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है नहीं। अगर आप इसको समझते हैं, आपने इसको पहले से पढ़ रखा है तो ये चीज़ आपको आसानी से समझ में आ सकती है कि वृद्धि स्वर संधि का अर्थ ही होता है कि उसके एक आगे का स्वर बढ़ के आ जाना, मतलब वृद्धि हो जाना स्वर में। जब उसकी संधि संधि को अपन जोड़ते हैं या संधि विग्रह करते हैं तो वो छोटे रूप में आ जाती है और जब उसको जोड़ते हैं तो उसका एक आगे का स्वर आ जाता है। तो ये थी अपनी वृद्धि स्वर संधि। ये अपना तीसरा प्रकार था स्वर संधि का।
इसके अलावा अपन देखते हैं इसमें मेनली जो है वो दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर संधि ही है, बाकी ये संधि भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इनको समझना जरूरी है कि इनका कॉन्सेप्ट होता क्या है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं यण स्वर संधि। ये भी थोड़ी बड़ी संधि है, इसको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। यण स्वर संधि से, स्वर संधि से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। तो इसमें क्या है, ई बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ और ऋ के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो भिन्न स्वर मतलब अलग स्वर आए, जैसे कि ई, ई का ई, बड़ा ई हो जाता है और बड़ा ई, और उसी प्रकार से ऊ का बड़ा ऊ का वाह, ई और बड़ी ई का या हो जाता है, और माफ़ करिएगा इसमें थोड़ा सा समझने में प्रॉब्लम होगी, ई और बड़ी ई अगर हो तो उसका या हो जाता है, ऊ और बड़ा ऊ हो तो उसका वाह हो जाता है, और ऋ का रा हो जाता है। ये होता है जो अपना यण स्वर संधि होता है। उसी प्रकार से इसके एग्जाम्पल हम देखेंगे तो आपको एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर हो जाएगा कि ये हो क्या रहा है एक्चुअली में। तो जैसे देखिए ई प्लस आ, तो ये या बना रहे हैं मिलके, तो ये इसका एग्जाम्पल अगर अपन को देखना है तो यदि प्लस अपि करते हैं तो ये यद्यपि हो जाता है। ये जो गुण होता है ये जो आता है यण स्वर संधि के हो जाते हैं, मतलब उन दोनों स्वर को छोड़कर। अभी तक अपन ने स्वर संधि में जितनी भी संधि देखी है वहाँ पे स्वर में परिवर्तन नहीं हो रहा है, लेकिन इसमें जो है आप देख सकते हैं कि वहाँ पे जो है व्यंजन आ जा रहा है। जैसे ई की जगह पे या आ रहा है और ऊ की जगह पे वा आ रहा है, तो एक प्रकार से ये यण स्वर संधि है। इसको आपको पहचानना बहुत ज़रूरी है, आप इसे पहचान सकते हैं। इसका ये रूल होता है, तो आप ये ब्रैकेट में रूल लिखे हुए हैं उसको ध्यान से देख सकते हैं। उसी प्रकार से छोटा ही और बड़ा या मिलके या बड़ा या बनाते हैं, तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा अति प्लस आवश्यक सो अत्यावश्यक, अत्यावश्यक हो जाता है। उसी प्रकार से इति प्लस आदि तो इत्यादि हो जाता है। ये सब दैनिक व्यवहार जीवन के शब्द हैं जो आसानी से आप समझ सकते हैं। उसी प्रकार से ई प्लस उ, छोटा ई प्लस छोटा ऊ मिलके बड़ा यू बनाता है, यानी छोटा यू बनाता है, तो उसका एग्जाम्पल हो जाएगा अभी प्लस उदय बराबर अभ्युदय। उसी प्रकार से अति प्लस उत्तम बराबर अति उत्तम, उपरी प्लस उक्त बराबर उपयुक्त। अब ये शब्द जो है फ्रिक्वेंटली ऐसा एग्जाम में पूछा गया था। एक बार क्वेश्चन आया था कि उपयुक्त का संधि विग्रह क्या हो गया, तो बहुत से बच्चों ने इसको गलत कर दिया था, तो आपको इसको ध्यान रखना है। उपरी प्लस उक्त जो होता है उपयुक्त होता है और ये यण स्वर स्वर संधि के अंतर्गत आता है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं जो आपके मार्क्स काटते हैं, इन पर आप ज़रूर गौर फरमाइएगा। ये एग्जाम्पल बिल्कुल सेलेक्टिव हैं, इनको एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा या इसको बार बार रिवाइज करें ताकि आप समझ सकें कि यण स्वर संधि में होता क्या है। चलिए आगे देखते हैं। तो छोटा ई और ए बन के या या बनाते हैं, या में बड़ी की मात्रा, या में ए की मात्रा, जैसे प्रतिधन एक बराबर प्रत्येक हो जाता है। ये चीज़ें आपको समझनी होगी क्योंकि एग्जाम्पल से ही ये चीज़ें क्लियर हो सकती हैं। आपको केवल रूल से तो ये कॉन्सेप्ट ना याद रहेगा ना समझ में आएगा। उसी प्रकार से इसीलिए मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। उसी प्रकार से बड़ा ई और आ मिल के छोटा आ मिल के या बनाता है, तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा नदी प्लस अर्पण जल को नद्यर्पण।
उस, उसी प्रकार से बड़ी ई और बड़ा या मिलके बड़ा या बनाता है। जैसे नदी प्लस आमुख होता है तो नद्यामुख हो जाता है। आपने ये शब्द सुने भी नहीं होगा, प्लीज़ एग्जाम्पल पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ये एग्जाम्पल ज़रूर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। उसी प्रकार से सखी प्लस आगमन सख्यागमन, ऐसा लगेगा कि गमन मतलब जा रही हैं लेकिन उनका आगमन हो रहा है। उसी प्रकार से ई बड़ा ई और छोटा ऊ मिलके या में छुटू की मात्रा बनाते हैं, तो उसी प्रकार से नारी प्लस उचित तो नारियोचित हो जाता है। ये वर्ड आपने बहुत ही कम सुने होंगे। उसी प्रकार से अपना है बड़ी ई और औ मिलके बनाता है यो, जैसे वाणी प्लस औचित्य तो होता जाए वाण्योचित्य, और छोटा ऊ और छोटा आ मिलके वाह बनाते हैं। तो इसके एग्जाम्पल जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अनु प्लस आय जैसे अन्वय, सु प्लस अक्ष बराबर स्वच्छ, सु प्लस अल्प बराबर स्वल्प। अगर जैसे आप बात करूं मैं एग्जाम्स की, तो जैसे वहाँ वर्ड आ गया स्वच्छ और बोल दिया कि स्वच्छ का संधि विग्रह कीजिए, तो हो ना हो आपके मन में कहीं ना कहीं इसको लेकर डाउट होगा कि स्वच्छ का संधि विग्रह होगा क्या, अगर आपने इसको पढ़ नहीं रखा है तो आपका पढ़ना इसको बहुत ज़रूरी है। स्वच्छ का जो है सुधन अक्ष होता है और इसमें संधि होती है अपनी यण स्वर संधि। इसके अलावा भी देख लेते हैं, आ छोटा उ और बड़ा आ से मिलके बड़ा वाह बनता है। तो इसके एग्जाम्पल भी देख, जैसे सु प्लस आगत बराबर स्वागत, सु प्लस आस्तिक बराबर स्वास्तिक, साधु प्लस आचार बराबर साध्वाचार। तो ये थी हमारी यण स्वर संधि। चलिए बात करते हैं स्वर संधि की आखिरी संधि जो है अयादि स्वर संधि। ये हमारी स्वर संधि की आखिरी पांचवा प्रकार होता है। तो इसका जो नियम है वो है, यदि ए आई ओ औ के बाद भिन्न स्वर आए तो ए का आय, आई का आय, ओ का आओ और औ का आओ हो जाता है। परिभाषा को एक बार फिर से पढ़ देता हूँ, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग परिभाषा है। यदि ए आई ओ औ के बाद भिन्न स्वर आए, भिन्न स्वर मतलब कोई अलग स्वर आए, तो उसका क्या हो जाएगा, ए का आय हो जाएगा, आई का आय हो जाएगा, ओ का आओ हो जाएगा और औ का आओ हो जाता है। ये एकमात्र ऐसी स्वर संधि है जिसमें प्रत्यय का प्रयोग होता है। ये आपको दिखाएंगे कैसे होता है एग्जाम्पल के माध्यम से। चलिए इसके एग्जाम्पल देखते हैं। तो इसके एग्जाम्पल जो होते हैं अयादि स्वर संधि के उदाहरण। तो जैसे ए प्लस आ, इसका आय कैसे हो जाता है, इसके उदाहरण हम देखते हैं। उदाहरण को मैंने छांट कर तीन तीन पॉइंट लिए हुए हैं जिससे आपको क्लियर हो सकता है। तो ने प्लस अन, ये मिलके आपका हो जाएगा नयन। चे प्लस अन तो चयन हो जाएगा। ये अयादि स्वर संधि का ए प्लस आ मिलके आय जो बनाते हैं उसका प्रकार है। उसी प्रकार से से प्लस अन शयन हो जाता है। इसी प्रकार से आई प्लस आ मिलके आय बनाते हैं। उसी प्रकार से नय प्लस अक नायक बनाएगा। सय प्लस अक शायक बनाएगा। बाण के लिए शब्द का उपयोग होता है। उसी प्रकार से विधि, विधेय धन अक विधायक हो जाता है। अब विधायक शब्द का आपसे संधि विग्रह कहीं भी पूछ सकता है। mpsi में ये क्वेश्चन चार बार आ चुका है, तो इसको याद रखिएगा। थोड़ा सा पॉलिटिकल टर्म है, इसको याद रखना आपकी जवाबदारी है। विनय प्लस अक विनायक हो जाता है। गय प्लस अक गायक हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं आई प्लस ई के उदाहरण, तो ये हो जाते हैं आई। तो इसके उदाहरण क्या हो सकते हैं? नय प्लस इका नायिका हो जाता है। उसी प्रकार से दय प्लस इनी दायनी हो जाता है। ये एग्जाम्पल सिलेक्टेड है, आपसे अयादि स्वर संधि को समझने में आपको सहायता मिलेगी। किस किस प्रकार से अयादि स्वर संधि हो जाती है, मतलब उनसे स्वर जो होता है भिन्न हो जाता है, वो स्वर स्वर ना आके कोई अलग आ जाता है। जैसे नय प्लस अक है, तो अब इसमें भिन्न स्वर कैसे आ गया? नायक, यहाँ पे या आ गया, ना आया है ना कुछ। उसी प्रकार से अगर हम बात करें ने प्लस अन नयन, तो आ था तो वहाँ से या आ गया। तो यही होता है इसमें जो परिवर्तन होता है। ये है अपनी अयादि स्वर संधि। उसके अलावा ओ प्लस ई तो अभी होता है, तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा गो प्लस ईस गवीस हो जाता है। उस प्रकार से औ प्लस आ से आओ होता है, तो वो कैसे होता है? पाऊ प्लस अकह पावकह, तो यहाँ आ की जगह पे वह आ गया है, मतलब अयादि मतलब एक अन्य स्वर का आ जाना। उसी प्रकार हम बात करें तो पाऊ प्लस अनह पावना हो जाएगा, और श्रौ प्लस अनह श्रावणा हो जाएगा, श्रौ प्लस अकह श्रावक हो जाएगा, दौ प्लस अकह धावक हो जाएगा, सौ प्लस अक शावक हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं औ प्लस ई के उदाहरण, तो उसमें आवी हो जाएगा, तो उसमें वो कैसे होता है, इसका उदाहरण होता है नौ प्लस एक नाविक हो जाएगा। ये आपको किसी भी बुक में ऐसे एग्जाम्पल नहीं मिलेंगे जहाँ पे आपको अलग-अलग बताया हो कि किस शब्द से मिलके क्या होता है और कैसे एक अन्य स्वर आ जाता है। तो आप विभिन्न प्रकार के उदाहरण को भी अलग-अलग तरीके से बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। उसी प्रकार से औ प्लस उ जो है आवु हो जाता है, उसका एक उदाहरण होता है भव प्लस अक उक भावुक। तो ये थी हमारी अयादि स्वर संधि के उदाहरण। अयादि स्वर संधि जो है हमारा आखिरी प्रकार था संधि का। इसके पहले हमने देखा था यण स्वर संधि, यण स्वर संधि के पहले हमने और हमने देखा था वृद्धि स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि के पहले देखा था गुण स्वर संधि, और गुण स्वर संधि के पहले देखा था हमने दीर्घ स्वर संधि। तो ये पूरी संधि थी। शुरुआत हमने संधि से की थी। संधि के तीन प्रकार, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। उसके बाद स्वर संधि में हमने उसके पांच प्रकार देखे थे, जिसका पूरा जो हमने वीडियो एक कवर किया हुआ है, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी आपको लिंक दे दे रहा हूँ, जहाँ से आप उस पर क्लिक करके पहला वीडियो देख सकते हैं, ताकि आपको ये दूसरा वीडियो भी समझ आए। तो यही तक हमने केवल दो वीडियो में पूरी स्वर संधि संधि और पूरी स्वर संधि के पांचों प्रकार को कवर किया है। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, बट अगर आपका पढ़ने में मन है तो वीडियो आपको लंबा नहीं लगेगा, वीडियो को आप समझ सकते हैं। पूरी संधि का अभी जो स्वर संधि वाला भाग है उसको मैंने कवर कर लिया है। मोस्ट प्रोबेबली दो या तीन वीडियो में, एक या दो वीडियो में मैं संधि को ख़त्म कर दूंगा। तो ये वीडियो शायद आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। ये कंटेंट अगर आपके मित्रों को भी उपयोगी है तो उनके साथ ये वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।